Please subscribe this channel and click on bell icon for all video notification. You will get all video notifications and ready to watch.
नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम कन्या राशि का वर्षफल लेके आए हैं यूट्यूब के माध्यम से। उनका वार्षिक फल 2021 कैसे रहने वाला है, जनवरी से लेकर दिसंबर तक का विश्लेषण यूट्यूब के माध्यम से कन्या राशि के ऊपर आज हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। ग्रहों की अगर बात करें तो शनि श्रवण नक्षत्र में जनवरी में प्रवेश करेगा, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र छोड़ देगा और शनि जो वक्री होगा 21 मई 2021 से लेकर 10 अक्टूबर 2021 तक वक्री रहेगा। गुरु जो वक्री रहेगा वो 20 जून 2021 से लेकर 18 अक्टूबर 2021 तक रहेगा और गुरु कुंभ राशि में 5 अप्रैल 2021 को प्रवेश करेगा और दोबारा Makar rashi में ये प्रवेश कर जाएगा। तो ये ग्रहों का ये जो बकरी होना, मार्गी होना बड़े ग्रहों का, ये 2021 में आपको देखने को मिलेगा। और कन्या राशि का अगर हम बात करें तो बुध प्रधान राशि है, इंटेलिजेंट की राशि मानी जाती है। आ, इनका जो जनवरी का महीना इस तरह से रहने वाला है, कन्या राशि का जो फिफ्थ हाउस है काफ़ी अच्छा एक्टिवेट हो रहा है जनवरी में। फिफ्थ हाउस में आपका गुरु, सूर्य, शुक्र और शनि आपके ट्रांजिट करेंगे। फिफ्थ हाउस आपका बॉडी की इम्यूनिटी, बच्चों की हायर एजुकेशन का और आपके लव मेट का भी है। अगर आप अनमैरिड हैं तो आपको यहाँ पर लव मेट मिल सकता है, आपकी शादी का रिश्ता तय हो सकता है। बहुत अच्छा एक बृहस्पति आपको ये चाह चांस दे रहा है। शुक्र की युति गुरु के साथ होने से आप खुद से भी अपना एक लव मेट अच्छा सा ढूंढ सकती हैं या ढूंढ सकते हैं। कन्या राशि वालों का जो फिफ्थ हाउस काफ़ी अच्छा एक्टिवेट होने की वजह से हायर एजुकेशन में जो जाना चाहते हैं उनको भी फ़ायदा मिलेगा। और हालांकि सूर्य के द्वारा ये अस्त भी रहेंगे, पेट में कोई समस्या आपकी आ सकती है, पेट का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। शनि आपका स्वयं राशि में फिफ्थ हाउस में जाने से आपके जीवन में काफ़ी बड़ा बदलाव लेके आ रहा है। अगर हम बुध की बात करें, बुध आपका सिक्स हाउस से ट्रांजिट करेगा। सिक्स हाउस में जब बुध ट्रांजिट करते हैं तो आप अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए जाते हैं या रिश्तेदार आपके घर में विजिट करते हैं, तो जनवरी में महीने में आपके रिश्तेदारों के साथ आपका काफ़ी संपर्क होने वाला है। कम्युनिकेशंस के माध्यम से भी आप उनको फ़ोन करके अपना हालचाल पूछ सकते हैं। मंगल की स्थिति की बात करें तो मंगल आपका एट्थ हाउस से ट्रांजिट करेगा और ये रोचक योग बनाएगा स्वयं राशि में, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा हानिकारक भी है क्योंकि कन्या राशि में मंगल का प्रभाव काफ़ी अग्रेसिव हो जाता है और मारक ग्रह माना जाता है।
हेल्थ के प्रति, ड्राइविंग के प्रति आपको सचेत रखना है और अपने ब्रदर की जो हेल्थ है, आपके भाई बहनों की हेल्थ है, वहाँ से कोई अशुभ समाचार आपको देखने को मिल सकता है। किसी की हेल्थ में प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि केतु आपका तीसरे भाव में आपका बैठा हुआ है। तो राहु की स्थिति की बात करें तो राहु आपका नाइन्थ हाउस से ट्रांजिट करेगा। नाइन्थ हाउस में राहु आपको धीरे धीरे भाग्य आपका उदय कर रहा है और आपके अंदर जो ड्रीम्स आपने पैदा किए थे रा, राहु उसको पूरा करने की कोशिश करेगा। जनवरी के महीने में आपको अगर आप देखेंगे तो आपका मेन जो मेजर जो पार्ट रहेगा वो फिफ्थ हाउस आपका काफ़ी एक्टिव रहेगा, क्योंकि बृहस्पति का यहाँ पर नीच भंग राजयोग और शश शश रोग शनि का ये आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन लेके आएगा। अगर हम फरवरी की बात करें, फरवरी के महीने में पंचम भाव से सिर्फ शुक्र यहाँ पर आउट हो रहा है और सूर्य भी आउट हो रहा है, जो कि आपके फिफ्थ हाउस में आ जाएगा। लेकिन सिक्स हाउस से जब बुध ये वक्री होकर वापस फिफ्थ हाउस में आ रहा है, शनि बुध और गुरु आपका फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट होने से आपका कम्युनिकेशन लेवल बहुत स्ट्रांग रहेगा, क्योंकि बुध जो है आपकी राशि का लॉर्ड फिफ्थ हाउस में आने से आपको कम्युनिकेशन के माध्यम से काफ़ी बड़ा लाभ मिलने वाला है। बुध आपके ट्रेड का भी कारक ग्रह है, आपकी मान प्रतिष्ठा जॉब का भी कारक ग्रह फिफ्थ हाउस में आने से आप जॉब में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने वाले हैं। और गुरु के साथ शनि के साथ होने से कोई कम्युनिकेशंस की इक्विपमेंट भी आप यहाँ पर ख़रीद सकते हैं और कमीशन के काम से आपको कहाँ यहाँ पर बुध जो है लाभ दे रहा है। अगर हम केतु की बात करें, केतु थर्ड हाउस में आपका मंगल की राशि में ट्रांजिट कर रहा है, क्योंकि जब भी केतु थर्ड हाउस में ट्रांजिट करता है तो आपको भाइयों के साथ आपकी थोड़ी सी ट्यूनिंग को ख़राब कर देता है, थोड़ा सा आइसोलेट करने की कोशिश करता है। आपको स्थितियों को पहले समझ कर ही उनके साथ थोड़ा जब बात करें तो बहुत स्थितियों को पहले समझना पड़ेगा। ये नहीं कि एकदम नेगेटिव हो गए आप बात करेंगे तो फिर रिलेशंस में भी आपका खराबी उत्पन्न हो सकती है। हालांकि शुक्र और सूर्य आपका सिक्स हाउस में रहेंगे, थोड़ा हड्डियों में और आपकी पीठ की दर्द जैसे बैक बोन्स वगैरह या टांगों में दर्द, जो बोन्स होती हैं उसमें सूर्य यहाँ पर प्रॉब्लम कर सकता है, क्योंकि ये आपके ट्वेल्थ हाउस का लोड है। शुक्र की स्थिति आपकी ठीक रहेगी क्योंकि कुंभ राशि में शनि के राशि में रहेगा। शुक्र की स्थिति ठीक होने से आप कहीं यात्रा पर भी जा सकती हैं या जा सकते हैं, क्योंकि शुक्र आपका जो है वो आपका नाइन्थ हाउस का लोड है, सेकंड हाउस का लोड है, परिवार कुटुंब परिवार से आपको यहाँ शुक्र एंटरटेनमेंट दे रहा है। अगर हम मंगल की बात करें तो राहु के साथ आपकी वृषभ राशि में युति होने वाली है। ये एक अंगारक योग यहाँ पे बनता है और नाइन्थ हाउस में होने से पिता की हेल्थ को यहाँ पे डिस्टर्ब कर सकता है। भाग्य में, धर्म के कार्य में भी ये अपना आपकी रुकावट पैदा कर सकता है, क्योंकि मंगल आपका एट्थ हाउस का लॉर्ड है। आपको मंगल के लिए रेमेडीज़ करनी पड़ेंगी फरवरी के महीने में।
धर्म की यात्रा आपकी हालांकि मंगल दे सकता है आपको, राहु के साथ बैठा हुआ है। आ, मार्च महीने की बात करें तो मार्च महीने में बुध आपका मार्गी होकर दोबारा सिक्स हाउस में आ जाएगा। तो सिक्स हाउस में जब बुध आता है तो आपका ट्वेल्थ हाउस को देखता है, तो कोई आ, आपकी धार्मिक यात्रा आपकी हो सकती है। सिक्स हाउस में बुध आने से आपको कम्युनिकेशंस लेवल में आपका इम्प्रूवमेंट करेगा, क्योंकि कुंभ राशि में होगा। और दूसरी बात यह कि आप मौसी बुआ आदि से कोई शुभ समाचार भी आपको यहाँ मिल देखने को मिल सकता है। सूर्य की स्थिति की बात करें तो शुक्र का सेवन्थ हाउस में जाना आपके लाइफ पार्टनर के लिए बड़ा शुभ है और शुक्र उच्च का होने से आपको लाइफ पार्टनर एक अच्छा मिल सकता है अगर आप अनमैरिड हैं। और अगर आप मैरिड हैं तो आपके पिताजी से आपको सपोर्ट मिलेगी और लाइफ पार्टनर के साथ आप एंटरटेनमेंट भी करोगे या कहीं घूमने का विचार भी आपका मन बन सकता है, क्योंकि शुक्र की स्थिति बहुत ही बढ़िया होने वाली है सेवन्थ हाउस में। अगर हम फिफ्थ हाउस की बात करें तो गुरु और शनि का शश योग, नीच भंग राजयोग फिफ्थ हाउस में होने से आपकी हायर एजुकेशन के लिए, आपकी नई चीज़ें स्किल्स सीखने के लिए, नॉलेज के इम्प्रूवमेंट में आपको काफ़ी फ़ायदा यहाँ देने वाला है। मंगल राहु का फिर अंगारक योग नाइन्थ हाउस में होने से आपको पिता की हेल्थ पर ध्यान देना है, क्योंकि मंगल थर्ड हाउस को यहाँ पर देखेगा और राहु के साथ होने से आपको मित्रों के साथ या भाई बंधुओं के साथ आपके पारिवारिक दृष्टि के लिए के लिए ये अशुभ योग है। ये जो अंगारक योग है इसको बचाव करने के लिए आपको मंगल की रेमेडी मार्च के महीने में भी करनी पड़ेगी। अगर हम अप्रैल की महीने की बात करें तो अप्रैल में गुरु जो है आपका यहाँ परिवर्तन दिख रहा है, सिक्स हाउस में ट्रांजिट कर रहा है। जब छठे भाव में गुरु ट्रांजिट करता है तो आपके लिवर में प्रॉब्लम आपको आ सकती है, क्योंकि सेवन्थ हाउस से ये बारहवें भाव है और लाइफ पार्टनर्स की ट्रैवलिंग ज़्यादा होने से आपको मानसिक तनाव भी हो सकता है और आपके अभी जो डाइजेशन पावर है वो वीक हो, हो यहाँ पर गुरु कर रहा है, क्योंकि कुंभ राशि में इसका सिक्स हाउस में ट्रांजिट होगा। हालांकि सिक्स हाउस में ये आपके बैंकिंग सेक्टर के लिए अच्छा है, जो बैंक्स में जॉब करते हैं या बैंक के साथ कोई डीलिंग करते हैं, लोन वगैरह का अप्लाई करते हैं या लोन लेना चाहते हैं, बैंकिंग सेक्टर के लिए गुरु आपका यहाँ अप्रूवल लोन दे सकता है। हायर एजुकेशन के लिए अगर आप लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो बैंक आपकी सपोर्ट कर सकता है। शनि की पोजीशन की बात करें तो शनि आपका फिफ्थ हाउस में स्वयं की राशि में Makar rashi में होने से आपके जीवन में काफ़ी अच्छा परिवर्तन लेके आ रहा है, क्योंकि वो श्रवण नक्षत्र में होने से आपकी धन की मात्रा को बढ़ाएगा और क्रिएटिविटी के लिए दोबारा आपको शनि यहाँ पर धन देने वाला है। अगर हम बुध, शुक्र और सूर्य की बात करें तो वो आपका एट्थ हाउस से ट्रांजिट करेगा। हालांकि ये बुध और शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग एट्थ हाउस में आने से अकस्मात धन देता है, पैतृक प्रॉपर्टी से धन देता है, पिता की तरफ से आपको कहीं धन मिल सकता है। हालांकि पिता की स्वास्थ्य को ये हानि कर रहा है। यहाँ पर एट्थ हाउस में सूर्य उच्च का होगा, बारहवें घर का लोड है, आपके मेडिकल एक्सपेंस सूर्य करा सकता है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा यहाँ पर सूर्य के लिए। और राहु की बात करें तो राहु राहु आपका अकेला रह जाएगा नाइन्थ हाउस में, मंगल वहाँ से निकल जाएगा, मंगल आपका टेंथ हाउस में ट्रांजिट करेगा। जब भी मंगल टेंथ हाउस में दिशा बली होकर पावरफुल हो जाता है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल काम से काफ़ी सपोर्ट करता है। अप्रैल के महीने में आपको आ, आ, मंगल जो है दिशा बली होने से नई नौकरी का भी जॉब यहाँ पर देने को ऑफ़र दे सकता है, क्योंकि एट्थ हाउस भी आपका एक्टिव रहेगा। उसका लॉर्ड बुध जो है एट्थ हाउस में होने से आप आपके जो मंगल और बुध एक एक दूसरे के घर में ऑक्यूपाइड रहेंगे। ये एक राजयोग बनता है यहाँ पर। सिक्स हाउस के साथ कनेक्टिविटी आपकी एट्थ हाउस के साथ कनेक्टिविटी आपकी टेंथ हाउस के साथ होने से आपको अकस्मात धन भी मिल सकता है। ये एक अच्छा योग बन रहा है यहाँ पर। और मंगल की जो दूसरी राशि है तीसरे भाव की, आपको भाइयों से भी सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल सकती है। मई महीने की बात करें तो मंगल, बुध और शुक्र आपका टेंथ हाउस में ट्रांजिट करेंगे। ये एक लक्ष्मी नारायण योग आपका यहाँ आपका टेंथ हाउस में बन रहा है। ये एक बहुत बड़ा साइन आपका बनने जा रहा है। टेंथ हाउस में होने से आपको जॉब, मान प्रतिष्ठा और व्यापार में वृद्धि देखने को मिलेगी। नई नौकरी आपकी लग सकती है। व्यापारिक दृष्टि से भी ये टाइम शुभ रहेगा। सूर्य राहु की युति आपकी नाइन्थ हाउस में रहेगी। नाइन्थ हाउस में सूर्य राहु की युति होने से आपको पिता की सेहत को यहाँ पर हानि हो सकती है। और सूर्य आपका राहु के साथ होने से आपको आंखों में प्रॉब्लम दे सकता है, क्योंकि सूर्य को यहाँ पर ग्रहण भी लग सकता है, क्योंकि राहु के साथ युति होने से सूर्य की आपका ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड पिता के स्वास्थ्य पर कोई मेडिकल एक्सपेंस आपका निकल सकता है। गुरु आपका सिक्स हाउस में ट्रांजिट करेगा। गुरु की दृष्टि आपकी आपकी ट्वेल्थ हाउस पर जारी है। विदेश से आपको धन लाभ दे सकता है। विदेश की यात्रा आपकी उत्पन्न हो सकती है। विदेश से कोई आपको स्पॉन्सरशिप भी भेज सकता है। शनि की बात करें, शनि आपका सिक्स हाउस का लॉर्ड फिफ्थ हाउस में होने से आप अपनी एजुकेशन, अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पर भी काफ़ी ध्यान देने वाले हैं। तो कन्या राशि का शनि बहुत अच्छे स्थान पे यहाँ पर बैठा हुआ है फिफ्थ हाउस में। थोड़ा पेट से संबंधित आपको गैस्ट्रिक ट्रबल रह सकती है। जून महीने की बात करें, जून महीने में मंगल शुक्र की युति आपकी लाभ भाव में होने से, शुक्र स्वयं राशि में होने से आपको धन लाभ मिल सकता है। आ, आपके मित्रों से, आपके भाई बंधुओं से धन लाभ के योग बन रहे हैं। लेकिन मंगल कर्क राशि में होने से आपको बड़े भाई के स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है और मदर के स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना है, क्योंकि शनि के सामने मंगल आ जाएगा। शनि मंगल को देखेगा, मंगल शनि को देखेगा, लेकिन शुक्र साथ में जैसे एंटर करेगा तो उसकी नीचता को भी भंग मिल जाएगा मंगल की।
और शुक्र के द्वारा आपको एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में आपका मन लगेगा। आपको योगा प्राणायाम से भी अपनी बॉडी को फिट रखने की कोशिश करोगे। सूर्य की स्थिति आपकी टेंथ हाउस में अच्छी हो जाएगी। सूर्य आपका टेंथ हाउस में होने से आपको सरकारी कामों से लाभ देगा और पिता की तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगी। पिता के स्वास्थ्य में भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। बुध और राहु की युति आपकी नाइन्थ हाउस में होने से आपका कम्युनिकेशन लेवल काफ़ी स्ट्रांग रहेगा। जो आपके ड्रीम्स हैं वो यहाँ पर बुध राहु की युति होने से आपके पूरे होने वाले हैं। जून के महीने में कोई आप आ, आ, बहुत अच्छी आपकी जिसको कहते हैं कि जॉब मिलने की संभावना यहाँ पर राहु और बुध की युति से मिल सकती है, क्योंकि भाग्य में ये दोनों ग्रह आपके ट्रांजिट करेंगे। अगर हम जुलाई महीने की बात करें, जुलाई में गुरु और जो शनि है दोनों वक्री रहेंगे। हालांकि जून के मध्य में ये हो जाएंगे। और जुलाई में गुरु जो है आपका सिक्स्थ हाउस में वक्री होने से दोबारा से पीछे की ओर चलना लग पड़ेगा Makar rashi की तरफ। गुरु की स्थिति आपकी वक्री होने से आपको अपनी हेल्थ पर ध्यान देना है। थोड़ी लिवर में आपको यहाँ पर समस्या देखने को ज़रूर मिलेगी। गुरु क्योंकि आपके सेवन्थ हाउस का लॉर्ड जब सिक्स्थ हाउस में जाता है तो आपके लाइफ पार्टनर की हेल्थ के लिए ये मैलेफिक योग बना रहा है। शनि भी वक्री रहेगा। शनि आपका फिफ्थ हाउस में वक्री होने से आपके अंदर एक मेहनत करने की ऊर्जा उत्पन्न करेगा। शनि आपका टेस्ट लेगा, आपका जो आपने मेहनत की हुई उसको भी रिजल्ट में कन्वर्ट करेगा। शनि जब भी वक्री होता है तो धरती धरती के समीप होने से आपको रिजल्ट देने के लिए आतुर होता है। तो जो जिस हिसाब से आपने मेहनत की होगी या आपके जो कार्मिक क्षेत्र होंगे उस हिसाब से शनि आपको रिजल्ट यहाँ पर ज़रूर देगा। अगर हम मंगल की बात करें, मंगल शुक्र की युति आपकी ट्वेल्थ हाउस में रहेगी। मंगल जब भी ट्वेल्थ हाउस में ट्रांजिट करता है तो आपकी यात्रा और शुक्र के साथ होने से आपकी विदेश यात्रा भी यहाँ पर आ सकती है। एट्थ हाउस का लॉर्ड है मंगल। एट्थ हाउस का लॉर्ड जब बारहवें भाव में जाता है तो हेल्थ के प्रति आपके आपका खर्चा करा देता है। जैसे आप कोई जिम वगैरह या बॉडी की इम्यूनिटी के लिए कोई सप्लीमेंट्स वगैरह आप यहाँ पर मंगल के द्वारा आप आ, आपकी बॉडी में ऊर्जा प्राप्ति के लिए आप इसके ऊपर एक्सपेंस भी करोगे। शुक्र की स्थिति मंगल के साथ होने से आपको लग्जरी लाइफ में एंजॉय आएगा और सूर्य और बुध की बुध आदित्य योग आपके लाभ भाव में होने से आपको धन की प्राप्ति होगी। तो धन के मार्ग आपके जुलाई के महीने में काफ़ी अच्छे खुल रहे हैं। अगस्त महीने की बात करें, अगस्त महीने सूर्य और मंगल की युति आपकी बारहवें भाव में रहेगी। आंखों में समस्या आ सकती है और पिता की हेल्थ में फिर दोबारा से यहाँ पर एक योग बन रहा है जिसमें आपको ध्यान रखना है, क्योंकि मंगल यहाँ पर अस्त रहेगा और आपकी खुद की हेल्थ में भी यहाँ पर सूर्य मंगल की युति ट्वेल्थ हाउस में मेडिकल एक्सपेंस, सर्जरी, ऑपरेशंस वगैरह करा सकती हैं। यहाँ पर ट्वेल्थ हाउस का आपका बहुत ज़्यादा जागृत रहेगा। हालांकि सूर्य स्वयं राशि का रहेगा, लेकिन लेफ्ट आइज में आपकी प्रॉब्लम आ सकती है और यात्रा के द्वारा आपको धन की प्राप्ति विदेश में मिल सकती है, क्योंकि ये विदेश का खाना भी यहाँ पे ओपन रहेगा।
शुक्र और बुध का लक्ष्मी नारायण योग आपका राशि में बनने से आपकी मान प्रतिष्ठा, जॉब, आपको लाइफ पार्टनर से सुख सुख मिलेगा, आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होगा। अगर हम शनि की बात करें, शनि आपका फिफ्थ हाउस में रहेगा और आपके कैरियर में काफ़ी बदलाव लेके आएगा। गुरु की बात करें सिक्स हाउस में तो आपकी हेल्थ में ये धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट लेके आएगा। आपको फूड की चीज़ों में ये हैबिट आपकी चेंज करेगा, जो आपको गुरु एक लर्निंग स्टेज पे आपको वक्री होते हुए भी आपको इस चीज़ों को देखने को मिलेगा कि आपकी फूड की हैबिट्स यहाँ पर काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिल सकती है। सितंबर महीने की अगर हम बात करें, सितंबर में मंगल और सूर्य आपका स्वयं की राशि में एंटर करेंगे, क्योंकि आ, ये मंगलिक योग भी बनता है, क्योंकि एट्थ हाउस का लॉर्ड जब मंगल आपकी राशि में आता है तो चोट दुर्घटना का कारक बनता है, क्योंकि ये एट्थ हाउस मंगल एक अंगारक प्लेनेट है, सूर्य के साथ भी, यानी कि एट्थ और ट्वेल्थ हाउस की युति होने से आपकी राशि में सितंबर में आपको एक्सीडेंट, चोट, फायर दुर्घटना से बहुत सावधान रहना है। ये योग आपके लिए अशुभ है, जिसको कहते हैं। मंगल और सूर्य की युति आपकी फर्स्ट हाउस में होने वाली है। अगर हम सेकंड हाउस की बात करें, बुध और शुक्र की युति सेकंड हाउस होने से आपको धन की प्राप्ति होगी, आपको व्यापार से काफ़ी अच्छा धन मिलेगा, परिवार में कोई फंक्शन आदि सेलिब्रेशन में भाग ले सकते हैं, ट्रैवलिंग से लाभ मिलेगा। आ, अगर हम गुरु की बात करें, गुरु वक्री होकर वापस Makar rashi में फिफ्थ हाउस में शनि के साथ ट्रांजिट होने से आपका जो फूड की हैबिट है वो आपकी चेंज हो चुकी होगी और बॉडी की एनर्जी में भी आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो गुरु का रोल काफ़ी अच्छा आपको वक्री पीरियड में देखने को मिलेगा। अगर हम अक्टूबर के महीने की बात करें तो अक्टूबर का महीना आपका बुध उच्च का फर्स्ट हाउस में रहेगा, ये एक अच्छा साइन है। और दूसरी बात यह है कि उच्च का बुध जब आपके फर्स्ट हाउस में रहता है तो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, आईटी सेक्टर्स में जॉब की प्रमोशन आपको देखने मिलेगी। कम्युनिकेशंस के माध्यम में जो लोग जुड़े हैं आईटी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के काम में, उनको बुध काफ़ी सपोर्ट कर सकता है। मीडिया के लो, लोगों को भी यहाँ पर काफ़ी सपोर्ट कर सकता है। नई जॉब की क्रिएशंस यहाँ पर बुध दे, आपको दे सकता है, क्योंकि सेवन्थ हाउस को एस्पेक्ट करेगा। माइंड आपका काफ़ी शार्प चलेगा। सूर्य और मंगल की युति आपकी सेकंड हाउस में रहेगी, हालांकि सूर्य नीच का रहेगा, मंगल आपका अस्त्र रह सकता है। सेकंड हाउस में जब सूर्य नीच का आता है तो आपको आ, परिवार के के ऊपर आपका एक्सपेंस एकदम से निकल सकता है। राइट आइज में आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है और आपके मुंह में जिसको कहते हैं छाले, गर्मी पड़ जाना, ये सूर्य मंगल की युति यहाँ पर इंडिकेट कर रही है। और सेकंड हाउस में होने से आ, आ, पर, आपको गुस्सा भी आ सकता है, वाणी आपकी कठोर रह सकती है। शुक्र की स्थिति स्थिति जो आपकी फोर्थ हाउस में रहेगी, आपको वाहन का भी परचेज करने का मन करेंगे, कोई लैंड या भूमि ले, लेने का विचार करेंगे, कोई लग्जरी हाउस भी आपको यहाँ पे प्राप्ति हो सकती है। गुरु और शनि की युति आपकी फिफ्थ हाउस में आपके लिए बहुत अच्छी सुंदर योग बना के चलेगी, जो कि लाभ आपको देखेगी। आप अपने माइंड से लाभ की स्थितियों को इम्प्रूवमेंट में कन्वर्ट करेंगे। नवंबर महीने की अगर बात करें तो नवंबर में आपका मंगल जो है आपका सेकंड हाउस में अकेला रह जाएगा। मंगल आपके एट्थ हाउस को देखेगा। आपकी फूड की हैबिट में भी मंगल काफ़ी चेंज लेके आ रहा है। और दूसरी बात यह है कि एट्थ हाउस को जब देखता है तो मंगल आपको पैतृक संपत्ति और आपको वाणी से धन लाभ दे सकता है, क्योंकि थर्ड हाउस का लॉर्ड जब आपका सेकंड हाउस में ट्रांजिट करता है तो मित्रों के ऊपर आपका एक्सपेंस करा देता है। थर्ड हाउस में सूर्य बुध केतु की युति ये बता रही है कि आपको आ, अपने भाई मित्रों के साथ संबंध बना के चलने हैं, पिता के साथ संबंध बना के चलने हैं, क्योंकि केतु के साथ जब भी सूर्य की युति होती है तो आपको गले में प्रॉब्लम आती है, टॉन्सिल्स वगैरह या थायराइड की प्रॉब्लम्स आपकी प्रॉब्लम जो है यहाँ डिडक्ट हो सकती है। तो थर्ड हाउस जो गले का होता है उसमें आपको यहाँ पर चीज़ों में परहेज रखना है। शुक्र की स्थिति फोर्थ हाउस में होने से आप कोई घर के ऊपर रेनोवेशन का काम करा सकते हैं और आ, कोई नई गाड़ी का योग नवंबर के महीने में आपको देखने को मिलेगा। शनि की स्थिति फिफ्थ हाउस में आपका आ, जो आपकी काफ़ी शुभ रहेगी, मार्गी हो जाएगा, गुरु भी मार्गी होकर आपके कुंभ राशि में दोबारा से प्रवेश करेगा। तो शनि की स्थिति मार्गी होने से आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा और गुरु आपका जो सिक्स्थ हाउस में दोबारा एंटर कर जाएगा कुंभ राशि में, रिश्तेदारों से आपको यहाँ पर लाभ मिल रहा है, क्योंकि फोर्थ हाउस का लॉर्ड जब सिक्स हाउस में आता है तो मदर की तरफ से आपको लाभ मिल मिल रहा है। दिसंबर के महीने में भी आपका देखेंगे तो मंगल केतु की युति थर्ड हाउस में हो रही है। आ, ये आ, आपके भाइयों के पराक्रम के लिए और खुद की कॉन्फिडेंस लेवल के लिए अच्छी है युति। मंगल स्वयं की राशि में तीसरे हाउस में जब आता है तो पराक्रम में वृद्धि कर देता है, कॉन्फिडेंस लेवल आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। फोर्थ हाउस में सूर्य और शुक्र की युति आपकी होने से आप आ, का जो एक्सपेंस है वो आपका मेडिक मेडिकल एक्सपेंस भी हो सकता है। साथ में आप कोई वाहन को रिपेयरिंग भी करा सकते हैं। दूसरा, घर की रेनोवेशंस में ये आपका सूर्य यहाँ पर एक्सपेंस करा सकता है क्योंकि शुक्र के साथ बैठा हुआ है। और नई गाड़ी के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। प्रॉपर्टी, लैंड, भूमि आपके यहाँ पर प्राप्ति दिख रही है, मातृ सुख आपको अच्छा मिल सकता है। और फिफ्थ हाउस में बुध और शनि की युति आपकी कम्युनिकेशन लेवल स्किल्स में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आपको दिसंबर के महीने में मिलेगा। गुरु की स्थिति आपकी सिक्स हाउस में रहेगी, रिश्तेदारों से आपको धन लाभ मिलेगा, रिश्तेदार आपको फॉरेन से इनविटेशन भी दे सकते हैं, विदेश जाने का आपका मन करेगा। राहु की स्थिति आपकी मंगल के ऊपर दृष्टि होने से आपको अपनी वाणी को कंट्रोल रखना है। कहीं ना कहीं आपकी बहस किसी मित्र के साथ हो सकती है क्योंकि मंगल राहु को देखेगा। हालांकि राहु आपके ड्रीम को यहाँ पे पूरा करने वाला है, क्योंकि नाइन्थ हाउस में जब भी राहु आता है तो आपके जो पुराने ड्रीम है उसको पूरा ये करके जाता है। तो ये आपका जनवरी से लेकर दिसंबर तक का राशिफल हमने यूट्यूब के माध्यम से बतलाया। इसके साथ ही हम आपसे आगे लेते हैं। नमस्कार।